तो दोस्तों यहां पे मैंने काइन मास्टर को ओपन किया हुगा है यहां पे फ्रेंड्स आपको दिखेगा काइन मास्टर का इंटरफेस यहां फ्रेंड्स आप वीडियो एडिट करते हैं और फ्रेंड्स यहां पे मैं आपको आज बताने वाला हूँ आप कोई भी आपका वी ग्राउंड है उसे एक मिनिट में आप रिमूब कर सकते हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब क्योंकि इसी तरीके के इंट्रस्टिंग वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर हमेशा ही मिलते रहेंगे तो चलिए वीडियो को यहां से आगे ब यहां पर आपको क्या करना है आपको जो भी वीडियो एडिट करना है अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो एडिट करना है तो सबसे पहले आपको 16.9 वाला रेश्यू यहां पर ले लेना है अगर आप शॉर्ट यहां पर एडिट करना है यूट्यूब शॉर्ट वी रिमूव करके दिखाऊंगा यहां पे फ्रेंड्स मैंने जो वीडियो लिया एक काट्ına का वो शॉट है तो मैं शॉट यूट्व वाला ही साइज यहां पर सेलेक्ट करके यहां कीरेट पर किलिक करदूंगा करना है और यहाँ जैसे क्लिक करूंगा यहाँ पे देखिए रोटेट हो जाएगा रोटेट होने के बात आपको वीडियो यहाँ पे ले लेना है यह मैंने डाउलूड कर रखा है और यह देखिए वाइड बैकग्राउंड है इस वीडियो का देखिए इस फिर nation को लेने बैक्ग्राउंड ले लेना है तो या तो आप कोई काटून एडिट कर रहे हैं तो उसी तरह का यहां पे बैक्ग्राउंड ले साॱ्यूरमा करिंगा आपको पैन जूमर यह करेंगे और यह देखिये यहां पर मु stadium स्कौि करेंगे तो यहां में यहां से संस क्लिक करेंगे तो यहां पर ऐसे मैंने अपना खीच घ्र रहा कर लिए अब यहां से फ्रेंड्स आपको कर देना है लेयर पर under गलिक यहां पर वीडियों ले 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 लिए जो आपने डाउनलोट कर रखा है था यहां पर आपtheि और जान्बें और यहां पे मैंने एक वीडियो डाउनलोड किया था फ्रेंट सी ये Green Screen वाला तो यहां पर इसको लियाते हैं friends देखिये हमारा background यहां काफी बड़ा हो गया था तो यहां से हम डिलिट कर लेते हैं अपने background को अब देखिए scissor पे एक बार क्लिक करके right hand side से इसको उड़ा देना है यह बराबर हो गया है और friends से अपने वीडियो पे क्लिक करना है और इसे अपने background के बराबर यहां पे लियाना है और ऐसे खीच के बढ़ा कर देना है अब देखिए यहां पे हमारा वीडियो सेट हो गया और यहां पे यहां पर यह अपने अप देखिए इसे अच्छे से set कर लेंगे और यह set हो गया है Friends और यहां पर प्रेट करके देखेंगे तो देखिए हमारा बैग्राउंड यहां पर हड गया है अब फ्रेंटंस माल लीजिए अगर आपका वैग्राउंड यहां पर white कलर का था तो यहां पे फ्रेंट्स आपको कलर से दिखेंगे तो आपको यहां से जो भी आपका बैग्राउंड है वाइड है ब्लैक है ग्रीन है या कोई भी कलर का बैग्राउंड है आप वह कलर यहां से सेलेक्ट करके यहां से राइट क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए उसके बाद यहां से बैक करेंगे आपका बाइट वैक्ग्राउंग यहां से हट जाएगा लेकिन इस वीडियो में यहां पर अधो घ्राइट ड्रौंड तो जिआ for घ्रा यहां से करकर हटा लेना है भाद ध्रेंड थोड़ा सा आपको यहां से सेटिंग करनी है क्रोमा की से इसको आगे पीछे कर लेना है यह अगर वाइड दिख रहा है आपका जो यहां पर केरेक्टर है वह वाइड दिख रहा है तो आपका बैक्ग्राउंड हट चुका है अब देखिए यह ऐसे रहता है यह पूरी तरीके से वाइड नहीं है यहां पर इसको स्क्राइब करना मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियों में अगरे वीडियों में